हेलो बच्चों, कैसे हैं सब लोग। ये वीडियो उन बच्चों के लिए जो क्या है सी एस के दिसंबर 23 एग्जाम में अपीयर होने जा रहे हैं। इस वीडियो में हम सिंपल एक सिंगल चैप्टर, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर PGBP के बारे में, इंपॉर्टेंट सेक्शन के बारे में डिस्कस करेंगे। मैं आपको बताऊंगा कि practical as well as theory दोनों पोर्शन के लिए कौन-कौन से सेक्शन आपको करने हैं, सेक्शन वाइज याद करने हैं अच्छे से और लिखना भी है एग्जाम में। तो चलिए सबसे पहले section 32 depreciation, most most important section है, फेवरेट है इंस्टीट्यूट का, ऑल टाइम सभी इंस्टीट्यूट का ये एक्चुअली में, चाहे वो सीए है, सीएस है, सीएमए है, सभी इंस्टीट्यूट का, चाहे वो ग्रेजुएशन में भी आपने किया होगा, हमेशा एक काइंड ऑफ अलग ही सेक्शन का चैप्टर ही होता है। डेप्रिसिएशन में इसमें नॉर्मल और एडिशनल दोनों अच्छे से करके जाइएगा, बहुत ज़बरदस्त तरीके से, प्रैक्टिकल भी इसमें खास करके। दूसरे नंबर पे section 35 scientific research. Scientific research में एक तो होता है इन हाउस, एक होता है आउट हाउस वाले में, ठीक है। दोनों जो खास करके डोनेशन वाला है वो उसकी फिगर्स जो हैं वो परसेंटेज, कितने परसेंट डिडक्शन अलाउड होगी वो रट के जानी पड़ेंगी अच्छे से, ठीक है। उसके बाद 35 डी प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद 35 D D A voluntary retirement scheme के लिए जो एक्सपेंसेस इनकर करती है, कितनी इंस्टॉलमेंट में, 5 इंस्टॉलमेंट में खर्चा अलाउड हो जाता है। उसके बाद टेलीकॉम लाइसेंस आ गया। उसके बाद section 36 subsection 1 clause 9, ये किस चीज़ का है, फैमिली प्रमोटिंग प्लानिंग का, ये भी छोटा सा सेक्शन ही है, सब सेक्शन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Section 37 1 subsection 1 general deduction, ये छोटा सा सेक्शन है। उसके बाद 48 2, 48 3, 43 बी, ये तीनों अगर प्रैक्टिकल क्वेश्चन आया तो समझ के चलिए 100% इन तीनों सेक्शंस में से एक एक पॉइंट आएगा ही आएगा आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चन में, इसलिए बहुत अच्छे से करके जाइएगा ये तीनों सेक्शन। उसके बाद जिन सेक्शन में से स्पेसिफिकली अलग से अलग से आपको थ्योरी का 4 नंबर का क्वेश्चन आ सकता है, वो सेक्शन है 44 double A, 44 A B tax audit, पहला अकाउंट्स का हो गया बुक्स का, फिर एडी का हो गया 44 A D A, 44 A E, ये वो सेक्शन है जिनमें से आपको अलग से इंस्टीट्यूट आपको थ्योरी क्वेश्चन पूछ सकती है। एक्सप्लेन कीजिए 44 डबल ए या 44 ए बी। तो उसके बाद क्वेश्चन आता है कि सर क्या सेक्शन याद करना इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर बिना सेक्शन याद किए काम चल जाएगा? जी नहीं, अगर आप सेक्शन देखिए, सेक्शन के साथ साथ याद करोगे है ना, तो बहुत अच्छे से प्रोविज़न रटेगी भी और आपको मार्क्स भी फुल बटा फुल मिलेंगे जितना आप करके आओगे। इसलिए ये जो मैंने सेक्शंस लिखे हैं ये 100% आपको याद करने हैं, लिखने भी हैं एग्जाम में, डरना नहीं है। देखिए जब नंबर आपको सेक्शन लिखने के अब आपको बहुत सारे लोग गलत गलत गाइड करते हैं कि सेक्शन अगर गलत लिख दोगे तो सारा क्वेश्चन ही गलत कर देंगे, काटा मार देंगे, जीरो हो जाएगा। ऐसा कभी नहीं होता यार। सिंपल सी बात सोचो ना लॉजिकली कि अगर आप सेक्शन नहीं लिखते तो सेक्शन नहीं लिखने के नंबर कटते हैं ना, तो सेक्शन लिखोगे तो अगर गलत लिख दिया तो गलत लिखने के नंबर कटेंगे, है ना। इतने थोड़ी ना अपना वो है त्राहिमाम मचाने की पोजीशन में है इंस्टीट्यूट, है ना। तो इसलिए डरिए मत, बढ़िया तरीके से पॉजिटिव होके चलिए, नेगेटिव करने वाले तो बहुत बैठे हैं आपको, ठीक है। ऑल दी बेस्ट बच्चों। जो बच्चे चैनल में नए हैं उनको सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। और अगर cs executive tax law की पूरी आपको कंप्लीट एनालिसिस देखनी है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, उसकी वीडियो भी आपको मिल जाएगी।